Hello everyone, welcome to bright IQ. तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं JSSC CGL में practice set paper 8 के अंदर computer के ज्ञान को। इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताए गए हैं। इन सारे क्वेश्चन को आप जरूर स्टडी कीजिएगा। इसमें बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपके एग्जाम में मैच कर सकते हैं। कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हैं जो आपके प्रीवियस ईयर से कवर किए गए हैं। तो प्लीज़ वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, एंड तक जरूर देखिएगा। आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन इसमें छुपे हुए हैं। तो चलिए बिना लेट के हम लोग आते हैं क्वेश्चन पे। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि द्वितीय पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब के स्थान पर किसका प्रयोग किया गया? तो जी हाँ, अगर हम लोग बात करते हैं द्वितीय पीढ़ी में, तो द्वितीय पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब के स्थान पर ट्रांजिस्टर का प्रयोग जो है वो किया गया था, याद रखिएगा ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि यूनिवैक तथा यूनियक computer उदाहरण है, बताइए किसका उदाहरण है? तो जी हाँ, अगर हम लोग बात करते हैं यूनिवैक और यूनियक की, तो ये आपका computer प्रणाली के कंप्यूटिंग उपकरणों के एक उदाहरण है। साथ ही साथ प्रथम पीढ़ी के computer में स्मृति, जिसको मेमोरी बोलते हैं, के लिए सर्किटरी और चुंबकीय ड्रम के लिए वैक्यूम ट्यूबों का इस्तेमाल जो है वो किया जाता था। इसमें आप याद रखिएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो जी हाँ, प्रथम पीढ़ी के उपकरणों के, है ना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इसका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका कि computer का मुख्य सिस्टम बोर्ड डैश कहलाता है। क्या कहलाता है? तो जी हाँ, आप इसमें याद रखिएगा कि मदरबोर्ड जो होता है ना, वो आपका किसी भी computer का मुख्य सिस्टम बोर्ड जो है वो कहलाता है। वहीं यह एक प्रिंटेड सर्किट बोर्ड भी होता है, साथ ही साथ जिस पर आप सीपीयू तथा स्मृति यानी कि मेमोरी जैसे कंपोनेंट भी शामिल होते हैं। तो ये क्या हो जाएगा आपका मदरबोर्ड हो जाएगा ना, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि निम्नलिखित विकल्प में से किसमें केवल इनपुट डिवाइस का उदाहरण है। तो देखिए इसमें जो इनपुट डिवाइस का उदाहरण है वो क्या होता है, आपके पास माउस होता है, कीबोर्ड होता है और क्या होता है, स्कैनर होता है। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ना। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका कि एम एस वर्ड उदाहरण है। बताइए एम एस वर्ड किसका उदाहरण है? बहुत बहुत इजी क्वेश्चन है ना। तो जी हाँ, अगर हम लोग बात करते हैं एम एस वर्ड का, तो एम एस वर्ड संसाधन के काम जो है वो आता है, इसे याद रखिएगा। वहीं यह एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का महत्वपूर्ण उदाहरण है। किसका उदाहरण है? तो आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का महत्वपूर्ण उदाहरण है। किसमें काम आता है? तो ये आपका एम एस वर्ड जो है वो आपका संसाधन के काम आता है। वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि एम एम यू का विस्तार रूप क्या होता है? तो एम एम यू का पूर्ण रूप जो है वो आपका होता है मेमोरी मैनेजमेंट यूनिट। क्या होता है? मेमोरी मैनेजमेंट यूनिट होता है। वहीं यह computer का एक हार्डवेयर डिवाइस होता है। इसे याद रखिएगा कि एम एम यू जो है वो आपका computer का एक हार्डवेयर डिवाइस होता है जो आपका वर्चुअल मेमोरी का प्रबंधन जो है वो कर सकता है। वहीं नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि डैश एक ऐसा फीचर है जो सारणियों और मल्टी प्रोग्रामिंग का उपयोग किफ़ायती पड़ने के कारण दो या दो से अधिक यूजर्स को सुविधा देता है। बताइए क्या है? तो जी हाँ, अगर इसमें आप याद रखिए कि वो होता है आपका टाइम शेयरिंग। क्या होता है? टाइम शेयरिंग जो होता है वो आपका एक ऐसा महत्वपूर्ण फीचर है जो आपका सारणियों और मल्टी प्रोग्रामिंग का उदाहरण है, जो आपका किफ़ायती पड़ने के कारण दो या दो से अधिक उपयोगकर्ताओं यानी कि यूजर्स को सुविधा प्रदान करता है। वहीं इसके द्वारा एक ही समय में मल्टीटास्किंग के माध्यम से कई उपयोगकर्ताओं के मध्य कंप्यूटिंग संसाधन का विभाजन जो है वो किया जाता है, इसे भी इसमें याद रखिएगा। वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि कॉपीराइट वाले सॉफ्टवेयर की अवैध कॉपी करने को डैश कहते हैं। बताइए क्या कहते हैं? तो जी हाँ, कॉपीराइट वाले सॉफ्टवेयर की अवैध कॉपी करने को सॉफ्टवेयर पायरेसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सॉफ्टवेयर पायरेसी बोलते हैं। अगर हम लोग बात करते हैं सॉफ्टवेयर पायरेसी की तो याद रखिएगा कि सॉफ्टवेयर पायरेसी के तहत किसी computer के सॉफ्टवेयर की नकल ब्लैंक सीडी या फिर अन्य स्टोरेज डिवाइस में राइट कर बेच दिए जाती है। ये भी आप इसमें याद रखिएगा। वहीं आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका कि डैश उपयोगकर्ताओं और computer हार्डवेयर संसाधनों के बीच एक इंटरफेस के रूप में कार्य करता है। बताइए कौन करता है? तो जी हाँ, आ जाइए ऑपरेटिंग सिस्टम में। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करते हैं तो ऑपरेटिंग सिस्टम उपयोगकर्ताओं और computer हार्डवेयर संसाधनों के बीच एक इंटरफेस यानी कि अंतराफलन, याद रखिएगा इंटरफेस की जगह पे अगर आपके पास अंतराफलन है तो कंफ्यूज मत होइएगा, के रूप में कार्य कर सकता है। वहीं ऑपरेटिंग सिस्टम के बहुत सारे प्रमुख उदाहरण है जो आपको जानना बहुत जरूरी है। तो देखिए आपका ऑपरेटिंग सिस्टम के फर्स्ट उदाहरण आपके पास है प्रोसेसर मैनेजमेंट, दूसरा है मेमोरी स्टोरेज एंड मैनेजमेंट, तीसरा है डिवाइस मैनेजमेंट, चौथा है एप्लीकेशन इंटरफेस और पांचवा है आपके पास यूजर इंटरफेस। तो इसे आप याद रखिएगा। वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि computer एप्लीकेशन को बनाने के लिए प्रयुक्त डीबीएमएस किसको कहते हैं? बताइए किसको कहते हैं? तो जी हाँ, अगर हम लोग बात करते हैं computer एप्लीकेशन को बनाने के लिए प्रयुक्त डीबीएमएस को, तो इसमें आप याद रखिएगा कि computer एप्लीकेशन को बनाने के लिए जो डीबीएमएस आपका यूज़ होता है, डीबीएमएस का पूर्ण रूप जो होता है वो आपका होता है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम यानी कि डीबीएमएस होता है। वहीं एपीआई को याद रखिएगा जिसका पूरा नाम जो होता है वो आपका एप्लीकेशन प्रोग्राम इंटरफेस होता है। आपका ये क्वेश्चन इसमें जाना बहुत इंपॉर्टेंट था। दैट मीन्स करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, किसको कहते हैं? तो आपका डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम को कहते हैं। वही नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास के निम्नलिखित में से कौन सा मशीन इंडिपेंडेंट प्रोग्राम है? बताइए कौन सा मशीन है? तो जी हाँ, अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं उच्च स्तरीय भाषा जिसे हम लोग हाई लेवल लैंग्वेज कहते हैं, तो ये आपका एक मशीन है जो आपका इंडिपेंडेंट प्रोग्राम होता है। वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि व्यापक रूप से प्रयोग किया जाने वाला सार्वभौमिक गेट है। बताइए कौन सा वो गेट है? हम लोग गेट पढ़े हैं ना, जो आपका सार्वभौमिक गेट होता है वो आपका होता है नोर तथा नैंड होता है। क्या होता है? नोर तथा नैंड होता है।
वहीं आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका कि निम्नलिखित में से कौन फाइबर ऑप्टिकल कैबलिंग की एक विशेषता नहीं है, है नहीं, नहीं है। तो जी हाँ, अगर हम लोग यहाँ पे ऑप्शन नंबर आता है नीचे सी में, यहाँ पे देखते हैं तो ये आपका एक इंटरफेरेंस का विरोधी है। जी नहीं, ये आपका इंटरफेरेंस का विरोधी नहीं होता है। अगर हम लोग इसमें ज़्यादा जानते हैं तो आप इसमें याद रखिएगा कि धातु आधारित संचार प्रणालियों पर ऑप्टिकल फाइबर सिस्टम के कई सारे फायदे होते हैं। इन फायदों में हस्तक्षेप यानी कि इंटरफेरेंस, छिन्नन और बैंडविड्थ विशेषताएं जो है वो शामिल हैं। इसीलिए आपका ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ना। वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि computer में जहाँ एसेसरीज जुड़ा होता है उसे कहते हैं, बताइए क्या कहते हैं? तो जी हाँ, computer में जहाँ पे एसेसरीज जुड़ा होता है उसे पोर्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पोर्ट बोलते हैं, याद रखिएगा। वहीं अगर हम लोग पोर्ट के बारे में पढ़ते हैं तो इसमें याद रखिएगा कि पोर्ट जो होता है वो किसी computer तथा अन्य computer या परिधीय उपकरणों के साथ जो है वो आपका एक अंतराफलक यानी कि इंटरफेस के रूप में कार्य करता है। वहीं computer के अन्य हिस्से जैसे मॉनिटर हो गया, माउस हो गया, कीबोर्ड हो गया और अन्य डिवाइसेज हो गया, उसके साथ भी पोर्ट के माध्यम से मुख्य computer से जोड़े जाते हैं। इसे भी आप याद रखिएगा। वही नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि वी मैक्स का एक अभिप्राय है, बताइए वी मैक्स का अभिप्राय क्या होता है? तो जी हाँ, अगर वी मैक्स का पूर्ण रूप की बात करते हैं तो वो आपका होता है world wide infrastructure for microwave access, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ना। देखिए इसमें क्या होता है कि यह एक दूरसंचार तकनीकी है। क्या है? एक आपका दूरसंचार तकनीकी है और बेसिकली इस तकनीकी के माध्यम से एक computer से दूसरे computer तक बिना तार की सहायता से संपर्क किया जा सकता है। इसे आप याद रखिएगा। वहीं आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका कि निम्नलिखित में से कौन कथन गलत है। आपको यहाँ पे सही नहीं बल्कि गलत कथन की पहचान करनी है। तो देखिए आ जाते हैं यहाँ पे सबसे फर्स्ट देखिए तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इंटरनेट कई छोटे नेटवर्क की एक विश-, एक विश्वव्यापी नेटवर्क होती है। तो हाँ जी बिल्कुल होती है। वहीं इंटरनेट दूर के स्थानों पर स्थित कंप्यूटरों के बीच फाइलों के हस्तांतरण की सुविधा जो है वो प्रदान करती है। हाँ जी बिल्कुल करती है। दैट मीन्स में कोई भी कथन आपका गलत नहीं है, दोनों सही है, इसीलिए आपका ना तो एक और ना ही दो ये आपका सही हो जाएगा ना, क्योंकि यहाँ पे आपके पास गलत पूछा गया तो दोनों में से कोई तो गलत नहीं है, इसलिए आपका ना तो ए और ना ही दो हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर ना। देखिए अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं तो आप याद रखिएगा कि इंटरनेट का उद्गम जो है ना वो आपका आरपानेट से हुआ है। आरपानेट का फुल फॉर्म अगर बात करते हैं तो आरपानेट का फुल फॉर्म आपका होता है advance research project agency network, याद रखिएगा इसका फुल फॉर्म ना। वहीं आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इसका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका कि यदि इंटरनेट में एक ईमेल का पता Blue star at the rate Mars dot O R G है तो यहाँ मार्स ओ आर जी दर्शाता है। बताइए मार्स ओ आर जी क्या दर्शाता है? तो जी हाँ, अगर यहाँ पे आप देखिएगा तो मार्स ओ आर जी जो है ना आपका डोमेन के नाम को दर्शाता है। किसको दर्शाता है? डोमेन के नाम को दर्शाता है। एक चीज़ आप इसमें याद रखिएगा कि किसी भी ईमेल पते में यानी कि किसी भी ईमेल एड्रेस में या फिर बोल सकते हो इसके बाद आने वाला शब्द उस पते के डोमेन नाम को दर्शाता है। वहीं आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इसका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2016 तालिका में कॉलम की न्यूनतम और अधिकतम संख्या कितनी होती है। देखिए आपके पास न्यूनतम और अधिकतम दोनों पूछा गया, तो याद रखिएगा कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2016 की तालिका में कॉलम की न्यूनतम संख्या एक होती है, वहीं इसकी अधिकतम संख्या जो है वो आपका तिरसठ होती है। दैट मीन्स सी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसे याद रखिएगा, ये आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वहीं हम लोग बात करते हैं सेल की, तो याद रखिएगा कि सेल की सीमाओं को चिन्हित करने वाले लाइन को हम लोग ग्रिड लाइन कहा जाता है, याद रखिएगा। फिर हम लोग इसे ग्रिड लाइन कहते हैं, इसे भी याद रखिएगा। वहीं आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इसका नेक्स्ट क्वेश्चन। तो इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि हाल ही में समाचार में आने वाले लाइफाई के संदर्भ में निम्नलिखित कथन में से कौन सा सही है। तो देखिए अगर हम लोग बात करते हैं लाइफाई की, तो इसमें आप याद रखिएगा कि आपका लाइफाई तथा बोल सकते हैं वाईफाई दोनों ही तकनीकों में डाटा का प्रसारण जो है वो आपका विद्युत चुंबकीय रूप में होता है। वहीं वाईफाई तकनीकी में रेडियो तरंगों का उपयोग किया जाता है, जबकि लाईफाई जो है वो आपका दृश्य प्रकाश पर आधारित तकनीकी है। यही इन दोनों में अंतर होता है। वहीं लाईफाई एक वायरलेस संचार तकनीकी है जो आपका वाईफाई की तुलना में लगभग 100 गुना अधिक तीव्रत रहती है। इसे भी आप याद रखिएगा। इसीलिए आपका यहाँ पे जो लिखा हुआ है ऑप्शन एक कि यह उच्च गति से डाटा संचार के लिए प्रकाश को माध्यम के रूप में प्रयुक्त करता है। हाँ जी बिल्कुल करता है। वहीं यह एक बेतार प्रौद्योगिकी है और वाईफाई से कई गुना तीव्र होता है। दैट मीन्स यहाँ पे दोनों कथन जो है आपके सही है ना। वहीं आगे बढ़ते हैं और इसका लास्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि एक डेटा डिक्शनरी में क्या शामिल होता है। बताइए क्या शामिल होता है। तो आ जाइए नीचे ऑप्शन नंबर डी में। तो एक डेटा डिक्शनरी में आपका फाइलों और उनकी सामग्री और सिस्टम द्वारा प्रयोग की जाने वाली प्रतिक्रियाओं के बारे में डाटा जो है ये सारा आपका उसमें शामिल होता है। इसे याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह से हमारा JSSC CGL में practice set पेपर 8 के अंदर हम लोग computer के ज्ञान से रिलेटेड सारे क्वेश्चन को स्टडी कर चुके हैं। ये सारा क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सारे क्वेश्चन को अच्छे से PRACTICE करते रहिए। कोई भी क्वेश्चन में या फिर कोई भी सेट पेपर में आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। कोई और रिलेवेंट कंटेंट चाहिए तो उसके लिए भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। सारे क्वेश्चन के साथ बने रहिए। हम लोग अब बहुत ही जल्दी टोटल 10 सेट को कंप्लीट करने वाले हैं। इसके बाद हम लोग मैथ और रीजनिंग को भी स्टडी करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक इंपॉर्टेंट पार्ट, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, like and subscribe Bright IQ.